Friends, welcome है आपका मेरे YouTube channel S K video and photo editing पर। वीडियो आगे शुरू करने से पहले अगर आप लोगों के पास ये shusha font नहीं है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, तो मैं इसके डाउनलोड फाइल डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड करके photoshop में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम अपने photoshop पर हिंदी में टाइपिंग कैसे करते हैं वो भी बहुत आसान तरीके से आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। 7.0 में हिंदी में टाइपिंग करने में कभी-कभी बहुत दिक्कत आ जाती है, तो आज हम एक shusha font के ज़रिए हिंदी टाइपिंग बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हिंदी टाइपिंग करना सीखते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें एक नाम लिख के दिखाता हूँ shusha fonts के द्वारा। तो इसमें एक नाम डालता हूँ मैं, जैसे अजय नाम लिखता हूँ। तो हमें ए बनाने के लिए हम ए को प्रेस करेंगे शिफ्ट प्रेस करके, तो ये हमारा ए सामने आएगा। और जय बनाने के लिए जे को प्रेस करेंगे, इसमें आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करेंगे। बिना शिफ्ट दबाए ए प्रेस करना है, अगर शिफ्ट दबाए करोगे तो ए बन के आएगा। और यह बनाने के लिए वाई को प्रेस करना है और फिर से इसमें आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करना है। तो ये हमारे सामने एक नाम आ गया है अजय। अब मैं दूसरा कोई नाम लिख लेता हूँ, जैसे मुझे अपना ही नाम लिखना है सतीश, तो मैं इसको एस को प्रेस करूँगा स बनाने के लिए, आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करूँगा और तय बनाने के लिए टी को प्रेस करूँगा और ई की मात्रा लगाने के लिए आई को प्रेस करूँगा। लेकिन ये छोटी की मात्रा आई है तो मुझे इसको शिफ्ट दबा के आई को प्रेस करना है। और हमें स बनाने के लिए दूसरे वाला स इक्कीस वाला स, तो हमें शिफ्ट दबा के फिर से एस को प्रेस करना है और आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करना है। तो इस तरह से हम कोई भी नाम हिंदी में photoshop में बहुत आसानी से लिख सकते हैं। अब जैसे मैं एक दो नाम और लिख के दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को सीखने में आसानी हो सके। जैसे मुझे एक नाम लिखना है इसमें राहुल, तो राहुल लिखने के लिए मैं र लिखने के लिए आर को प्रेस करूँगा तो ये र लिखा जाएगा। आ का डंडा लगाने के लिए फिर से ए को प्रेस करूँगा, है बनाने के लिए एच को प्रेस करूँगा। अब छोटी यू की मात्रा लगाने के लिए हमें यू का प्रेस करना और शिफ्ट दबाएंगे तो इसमें बड़ी यू की मात्रा लग जाएगी। और ल बनाने के लिए एल को प्रेस करना है और यहाँ से फिर से हमें ए प्रेस करना है। तो ये हो गया राहुल। जैसे कि मैं अब इसमें एक नाम लिखता हूँ मुकेश, तो मुझे मैं बनाने के लिए यहाँ पे एम को प्रेस करना है, आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करना है, ओ की मात्रा लगाने के लिए यहाँ यू को प्रेस करना है और क बनाने के लिए हमें के को प्रेस करना है, ए की मात्रा लगाने के लिए ओ को प्रेस करना है और स बनाने के लिए शिफ्ट प्रेस करके।
और आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करेंगे तो यह हो गया मुकेश। अब जैसे मैं एक नाम और लिखता हूँ दीपक, तो हमें द बनाने के लिए हमें डी को प्रेस करना है और ई की मात्रा लगाने के लिए हमें आई को प्रेस करना है, लेकिन ये छोटी की मात्रा तो हमें बड़ी की मात्रा चाहिए, तो हम इसको शिफ्ट दबा के इस तरह प्रेस करेंगे तो ये बड़ी की मात्रा आ जाएगी। और प बनाने के लिए हमें पी को प्रेस करना है और क बनाने के लिए हमें के को प्रेस करना है। तो इस तरह से आप बहुत आसानी से अपने photoshop में हिन्दी टाइपिंग करना सीख जाएंगे इस shusha font के जरिए। तो चलिए मैं एक नाम लिखता हूँ श्रीमती। हमें श्रीमती यानी कि ई पे ए आएगा और शिफ्ट प्रेस करेंगे तो ये श्री आएगा। यहाँ से हम ए को प्रेस करेंगे और यहाँ से हम आई को शिफ्ट की सहायता से प्रेस करेंगे तो ये बड़ी की मात्रा लग जाएगी। और हमें मैं बनाने के लिए एम को प्रेस करेंगे, आ का डंडा लगाएंगे ए प्रेस करके, और यहाँ पे हमें तय टी से मिलेगा। अगर हम शिफ्ट दबाएंगे तो हमें ट मिलेगा और बिगर शिफ्ट के तय मिलेगा। और बड़ी की मात्रा लगाने के लिए यहाँ से शिफ्ट दबा के इस तरह से हम श्रीमती लिख सकते हैं। इसको हम प्रेस करते तो आ का डंडा लगता, लेकिन इसको हम शिफ्ट दबा के प्रेस करेंगे तो ए बनेगा। फिर से इसको दबाएंगे तो आ का डंडा लगेगा। स बनाने के लिए 21 वाला तो शिफ्ट दबा के इसको स बनाएंगे और फिर से आ का डंडा लगाएंगे, स्पेस देंगे। र बनाने के लिए आर दबाएंगे, आ का डंडा बनाने के लिए ए को प्रेस करेंगे, न बनाने के लिए एन को प्रेस करेंगे और ई आ का डंडा लगाने के लिए फिर से ए को प्रेस करेंगे और यहाँ से शिफ्ट दबा के आई को प्रेस करेंगे तो ये हो गया श्रीमती आशा रानी। मैं इसमें एक लाइन लिखता हूँ, photoshop में हिंदी टाइप कैसे करें। हमें फ लिखने के लिए एफ को प्रेस करना है और इसमें आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करना है और हमें इसमें ओ की मात्रा लगाने के लिए ओ को प्रेस करना है। फिर ट को लिखने के लिए, ट बनाने के लिए हमें टी को प्रेस करना है। हम टी को प्रेस करेंगे तो इसमें तय बनेगा, लेकिन हम इसे शिफ्ट दबा के फिर से प्रेस करेंगे तो ट बनेगा। फिर से हमें ए प्रेस करना है तो आ का डंडा लगेगा और ओ प्रेस करना है तो ओ की मात्रा लगेगी। और हमें अब स लिखना है तो हम एस प्रेस करेंगे। अगर इसमें हम ए प्रेस कर देते हैं तो ये स बन जाता है, लेकिन हमें इस स को नहीं चाहिए, हमें 21 वाला स चाहिए, तो हम इसको एस को प्रेस करेंगे शिफ्ट दबा के, तो यह हमारे सामने स बन के आ जाएगा। फिर से हम ए प्रेस करेंगे, आ का डंडा आ जाएगा। फिर से हमें ए प्रेस करना है और हमें यहाँ इस पे बिंदी लगाने के लिए 6 को प्रेस करना है शिफ्ट दबा के, और प बनाने के लिए पी को प्रेस करना है। तो ये हमारा photoshop लिखा जा चुका है। अब हमें आगे लिखना, स्पेस देंगे मैं लिखना है तो एम को प्रेस करेंगे, आ का डंडा लगाने के लिए फिर से हम ए को प्रेस करेंगे, ए की मात्रा लगाने के लिए ओ को प्रेस करेंगे और इसमें बिंदी लगाने के लिए हम शिफ्ट दबा के एम को प्रेस करेंगे। तो ये photoshop में अब hindi लिखना में hindi लिखने के लिए हमें ई की मात्रा चाहिए तो आई से हमारी ई की मात्रा आएगी, दोनों छोटी भी और बड़ी भी। तो हम इसको जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये हमारी छोटी मात्रा बन जाएगी और हम शिफ्ट दबा के प्रेस करेंगे तो ये बड़ी मात्रा बन जाएगी। लेकिन हमें hindi में छोटी ई की मात्रा चाहिए तो हम इसको ऐसे लिखेंगे। अब हमें है बनाना है तो हम एच को प्रेस करेंगे। अब हमें न बनाना है तो हम एन को प्रेस करेंगे। अगर हमें ये बड़ा न चाहिए तो यहाँ से आकर ए पे क्लिक करके इस तरह से बड़ा न भी बना सकते हैं, लेकिन हमें छोटा न लगाना है। अब हमें द बनाने के लिए डी को प्रेस करेंगे और हमें अब बड़ी ई की मात्रा बनाने के लिए शिफ्ट प्रेस करके आई को प्रेस करेंगे। photoshop में hindi लिखा जा चुका है। अब के को प्रेस करेंगे तो क बन जाएगा और हम शिफ्ट दबा के ओ को प्रेस करेंगे तो डबल मात्रा लग जाएगी। अब हमें श लिखना है तो एस को प्रेस करेंगे और आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करेंगे और हमें फिर से मात्रा लगाने के लिए ओ को प्रेस करेंगे। अगर हम शिफ्ट दबा के ओ करेंगे तो डबल मात्रा आएगी और बगैर शिफ्ट के एक मात्रा आएगी। इस पे बिंदी लगाने के लिए हम शिफ्ट दबा के एम को प्रेस करेंगे। photoshop में hindi कैसे अब टाइप लिखना है तो हमें फिर से शिफ्ट दबा के टी को प्रेस करेंगे और आ के डंडे के लिए ए को प्रेस करेंगे और ई बनाने के लिए यहाँ ब्रैकेट को प्रेस करेंगे और इस पे ऊपर मात्रा लगाने के लिए ये माइनस वाले प्लस इसको की को प्रेस करेंगे और प बनाने के लिए पी को प्रेस करेंगे। और अब टाइपिंग लिखना है या टाइप कैसे करें तो अब हमें स्पेस देके कै बनाने के लिए के को प्रेस करेंगे और र बनाने के लिए आर को प्रेस करेंगे और इस पे मात्रा लगाने के लिए फिर से ओ को प्रेस करेंगे। इस पे बिंदी लगाने के लिए शिफ्ट दबा के एम को प्रेस करेंगे। तो ये देखिए photoshop में hindi कैसे टाइप करें ये हमारा लिखा जा चुका है। अब हमें जैसे तथा लिखना है तो हम टी को प्रेस करेंगे तो तय बनेगा और थ बनाने के लिए हमें क्यू को प्रेस करना है। तो ये देखिए थ बन चुका है, लेकिन ये आधा थ है। हम इसको ए को प्रेस करेंगे तो ये पूरा बन जाएगा। फिर से ए प्रेस करेंगे तो ये बन जाएगा तथा। तो इस तरह से हम तो जैसे हमें ध्यान लिखना है तो हम ध्यान बनाने के लिए आधा ध बनाने के लिए फिर से क्यू को प्रेस करेंगे, यह बनाने के लिए वाई को प्रेस करेंगे।
आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करेंगे, फिर से ए को प्रेस करेंगे और न बनाने के लिए एन को प्रेस करेंगे और फिर हम ए को प्रेस करेंगे तो ये ध्यान लिखा जा चुका है। ध्यानपूर्वक तो हम प बनाएंगे, पी को प्रेस करेंगे। अब हमें ऊ की मात्रा बनानी है तो हम यू को प्रेस करेंगे। अगर हमें ये बड़ी मात्रा चाहिए तो शिफ्ट दबा के यू प्रेस करेंगे। व बनाने के लिए वी को प्रेस करेंगे और इस पे आ का डंडा लगाने के लिए फिर से हम ए प्रेस करेंगे या माइनस को प्रेस करेंगे और क बनाने के लिए के को प्रेस करेंगे। तो तथा ध्यानपूर्वक अब हमें आसानी लिखना है। तो पहले तो हम ए से ये हमारा एक से ये आता था आ का डंडा, लेकिन हमें अब ए बनाना है तो शिफ्ट प्रेस करके फिर से ए प्रेस करेंगे तो ये ए बन गया हमारा। और इसके आगे डंडा लगाने के लिए फिर से हम इसको शिफ्ट हटा के आ का डंडा लगाएंगे। स बनाने के लिए एस प्रेस करेंगे, करने के लिए पूरा स करने के लिए फिर से ए प्रेस करेंगे और आगे फिर डंडा लगाने के लिए फिर से ए प्रेस करेंगे। अब न बनाने के लिए एन को प्रेस करेंगे, फिर से ई की मात्रा लगाने के लिए हमें, लेकिन ये छोटी ई की मात्रा है, हमें शिफ्ट प्रेस करके आई को दबाना है। तो ये देखिए ध्यानपूर्वक आसानी से करें। अब हमें से बनाने के लिए एस प्रेस करना, से लिखा जाएगा। आ का डंडा लगाने के लिए ए को प्रेस करेंगे, ओ की मात्रा लगाने के लिए या फिर ए की मात्रा लगाने के लिए ओ को प्रेस करेंगे। ध्यानपूर्वक आसानी से करें। फिर से हम के को प्रेस करेंगे तो क बनेगा, आर को प्रेस करेंगे तो र बनेगा, ओ को प्रेस करेंगे तो इस पर मात्रा आएगी और शिफ्ट दबा के एम को प्रेस करेंगे तो इस पर बिंदी आएगी। तो फ्रेंड्स, इस फॉन्ट्स के द्वारा आप दो चार पांच बार प्रैक्टिस करोगे तो हंड्रेड परसेंट हिंदी टाइपिंग करना सीख जाओगे। आप फिर चाहे किसी भी फॉन्ट को इस्तेमाल करके हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं। तो आप अपने photoshop में प्रैक्टिस करके हिंदी सीख सकते हैं, वो भी बहुत आसानी के साथ। तो सबसे पहले हम क्यू को प्रेस करेंगे, बगैर कोई शिफ्ट बटन दबाए या अल्ट बटन दबाए हम सिंपल ऐसे क्यू को प्रेस करेंगे। फिर हम W E R T Y U I O P bracket, इसी तरह हम नीचे वाली लाइन को प्रेस करेंगे। तो इस तरह से हम पहले अपने सभी शब्द निकाल लेंगे, कौन सी की से कौन सा शब्द निकल के आता है। अब इसी तरह से हम नीचे वाली लाइन को प्रेस करेंगे तो हमें ये सभी शब्द पहले एक बार चेक कर लेने हैं, कौन सा शब्द कहाँ से।
तो ये हमारे कुछ ऐसे शब्द है। अब हम इन्हीं को शिफ्ट दबा के फिर से चेक करते हैं। हमें शिफ्ट को प्रेस करना है। जैसे अब क्यू को प्रेस करेंगे, डब्ल्यू प्रेस करेंगे, ई प्रेस करेंगे, R T Y U I O P bracket bracket enter करके फिर से शिफ्ट दबा के हमें एक एक शब्द को इस तरह से पहले चेक कर लेना है। फिर से शिफ्ट दबा के तो फ्रेंड्स ये हमारे तो फ्रेंड्स ये हमारे कीबोर्ड से प्रेस किए हुए बटनों के शब्द निकल के आए हैं। ऊपर वाली तीन लाइनों में बगैर शिफ्ट दबाए ये शब्द निकले हैं और नीचे वाली लाइन में शिफ्ट दबा के हमने ये शब्द निकाले हैं। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.